नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त मुर्तुजा, CarComparos में आपका स्वागत है और आज हम सैकड़ों darshakon ने पूछे हुए सवालों पर गौर फरमाने वाले हैं। Tata Punch से do-laakh rupay ज्यादा देकर क्या Nexon खरीदनी चाहिए या नहीं, यह सवाल। Aakhir aisa kya hain Nexon mein jo Tata Punch mein nahi milta? Safety, features, suspension comfort, mileage, behtar pick-up. Chaliye dekhte hain kya nahi milta. Shuruwaat karenge Tata Punch ki kuch aisi khoobiyaan se jo usse do-laakh rupay mehengi Nexon mein bhi nahi milti, aur turant uske baad hi hum isi video mein aapko Nexon ki bhi kuch aisi khoobiyaan bataane waale hain jo Tata Punch mein maujood nahi hai. Toh chaliye doston, shuru karte hain ek aise mudde se jiska market mein aaj bahut bol-baala chal raha hai aur uska naam hai Safety. Crash-test mein five-star ki laajawab rating paane ke liye gaadi ka wazan तेरह सौ kilo se halka hona chahiye, iski koi zarurat nahi hai aur iska jeeta jaagta saboot hai Tata Punch. Nexon se lagbhag दो सौ kilo halki hone ke bawajood Tata Punch ki adult protection rating Nexon se point four अंक बेहतर है और चाइल्ड Safety रेटिंग तो पूरे पंद्रह अंक बेहतर है। इतना ही नहीं, महिंद्रा की X U V three double O तीन सौ किलो हल्की होने के बावजूद Tata Punch में हर मामले में बेहतर साबित हुई है। इससे साफ पता चलता है दोस्तों कि आज मार्केट में जो कबाड़ी वाली जैसी बातें करते हैं कि मोटा पतरा है, भारी वजन है, अच्छी बिल्ड क्वालिटी है, उनकी आंखें खोलने का वक्त आ चुका है। तो अगर आपको कोई ऐसा होशियार इंसान मिलता है तो उसको एक बार Tata Punch का क्रैश टेस्ट रिजल्ट जरूर दिखाइएगा। दोस्तों, एक और महत्वपूर्ण बात जो हम आपको यहाँ बताना चाहेंगे और आप भी बिल्कुल कान खोल के सुन लीजिए, Safety का मतलब केवल क्रैश टेस्टिंग नहीं होता। क्रैश टेस्ट सिर्फ पैसिव Safety दिखाता है, एक्टिव Safety नहीं। पैसिव Safety का मतलब एक्सीडेंट होने के बाद क्या आपकी गाड़ी आपको सुरक्षित रख पाएगी या नहीं, जबकि एक्टिव Safety का मतलब होता है कि आपका एक्सीडेंट होने से पहले ये गाड़ी आपको बचा पाएगी या नहीं। और इस मामले में आज भी टाटा Nexon ही बेहतर है, क्योंकि टाटा मोटर्स ने उसके बेस मॉडल से E S P traction control system देता है, जो Tata Punch के टॉप मॉडल में भी नहीं मिलता। ई एस पी सिस्टम आपके पहियों को फिसलने से रोकता है, ए बी एस सिस्टम जैसे रोकता है बिल्कुल वैसे ही, लेकिन फर्क ऐसा है कि ए बी एस सिस्टम सिर्फ तेजी से ब्रेक दबाने पर गाड़ी को फिसलने से रोकता है। अगर गीली सड़क पे मोड़ लेते वक्त आपकी गाड़ी फिसलने लगे या तेज पिकअप लेते वक्त, तो ए बी एस सिस्टम कुछ भी नहीं कर पाता। तब केवल ई एस पी सिस्टम ही आपके पहियों को फिसलने से बचा सकता है और आपकी गाड़ी का संतुलन भी बनाए रखता है। आइए दोस्तों, बढ़ते हैं दूसरे मुद्दे की ओर, जो है अंदरूनी जगह और कंफर्ट। दोस्तों, ब्रोशर पे लिखी लंबाई चौड़ाई पढ़ के गाड़ी की अंदरूनी जगह और सीटिंग कंफर्ट का अंदाजा लगाना कितना गलत साबित हो सकता है, इसका उचित उदाहरण है ये दो गाड़ियां।
लंबाई में Nexon 6 इंच बड़ी है और चौड़ाई में भी 2 इंच ज़्यादा, लेकिन फिर भी पंच की सीटिंग Nexon से ज़्यादा आरामदायक महसूस होती है। और ये कैसे दोस्तों? इसकी पहली वजह है ऊंचा एच पॉइंट, मतलब पंच की सीट्स का बेस Nexon से 15-20 एम एम ऊंचा है। इस वजह से पंच में दरअसल Nexon से 1 या 1.5 इंच कम नी रूम और लेग रूम होने के बावजूद उसमें ज़्यादा कंफर्ट महसूस होता है। दोस्तों, जो गलती टाटा ने Nexon में की थी वह याद से पंच में सुधार ली। Nexon में दिक्कत ऐसी है कि उसके छत का पिछला हिस्सा नीचे की तरफ झुकता है, जैसे कूप की तरह स्टाइलिंग बनाने के चक्कर में ढेर सारे यूरोपियन क्रॉसओवर अपनी एसयूवीज की छत का पिछला हिस्सा नीचे झुका देते हैं। इससे पिछले सीट की हेडरूम कम हो जाती है और पिछले सीट के बेस को नीचे लेना पड़ता है, लेकिन ऐसा करने से यात्रियों के घुटने ऊपर उठ जाते हैं और जब घुटने यात्रियों के कमर से ऊपर उठ जाते हैं तब सीटिंग कंफर्ट खराब हो जाती है। ऊपर से अंडर थाई सपोर्ट भी नहीं मिलता। अब यहाँ पर धोखा इस बात का है दोस्तों कि ऐसे चीज़ का असर आपको शोरूम की टेस्ट ड्राइव में महसूस बिल्कुल नहीं होता, लेकिन लंबी सैर पे इस वजह से ज़मीन आसमान का फर्क महसूस होता है। तो रही बात कूप जैसे आकार की, तो एसयूवी में बिना वजह कूप का स्टाइलिंग घुसड़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। एसयूवी को एसयूवी ही बना के रखना चाहिए, ये टाटा मोटर्स को अब समझ आ गया है। आखिर उन्हीं की रेंज रोवर्स का छत कहाँ पीछे की तरफ झुकता है और फिर भी स्टाइल में सुपर से भी ऊपर होती है। इसका फायदा ये हुआ कि टाटा पंच की पिछली सीट पे Nexon से काफ़ी ज़्यादा हेडरूम बच गई और इस वजह से टाटा के इंजीनियर्स को सीट बेस ऊपर करने का मौका मिल गया। इसका तीसरा फायदा आपको गाड़ी में बैठते वक्त और गाड़ी से उतरते वक्त महसूस होगा, क्योंकि पंच में बुजुर्ग यात्री आसानी से बैठ पाते हैं। Nexon में उन्हें थोड़ी सी दिक्कत होती है क्योंकि उसके पिछले दरवाजे के अंदर की तरफ काफ़ी मोटा डोर सिल मौजूद है। यात्रियों को अपना पैर अंदर डालते वक्त पर्याप्त जगह नहीं मिलती। इतना ही नहीं, आपको पंच में अल्ट्रोज से थोड़ी सी बेहतर बूट स्पेस भी नहीं मिलती। पंच का बूट Nexon जितना लंबा नहीं है क्योंकि पंच Nexon से 6 इंच छोटी है, लेकिन पंच का बूट Nexon से ज़्यादा ऊंचा बन गया है और कुल मिलाकर उसमें लगभग 16 लीटर ज़्यादा जगह मिल जाती है। वैसे तो दोनों गाड़ियों की सीटिंग कंफर्ट और बूट स्पेस में सिर्फ 19-20 का फर्क है दोस्तों, असली फर्क तो कीमत में है और आइए उस पर गौर फरमाते हैं। आइए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और लेते हैं अगला मुद्दा जिसका नाम है वैल्यू फॉर मनी। 8 साल पहले दोस्तों जब मार्केट में 4 मीटर एसयूवी फोर्ड ने लॉन्च की है, तब से लेकर आज तक हम यही देखते आ रहे हैं कि जिस प्लेटफॉर्म पे एसयूवी आधारित होती है उस प्लेटफॉर्म पर बनी हुई हैचबैक से वह हमेशा 2-3 लाख रुपए महंगी होती है। दोस्तों टाटा सिर्फ इकलौता ऐसा उत्पादक है जिसने अल्ट्रोस प्लेटफॉर्म पर बनी हुई पंच को अपनी हैचबैक से 35,000 रुपए सस्ती रखने का साहस किया है।
नतीजा आपके आंखों के सामने है। Nexon का बेस मॉडल 8.2 लाख से शुरू होता है, पंच का बेस मॉडल उससे सीधा 2 लाख रुपए सस्ता। लेकिन बेस मॉडल से बेस मॉडल की तुलना करना बेफिजूल है, क्योंकि जिसका बजट 8 लाख रुपए होगा वो पंच के बेस मॉडल की तरफ क्यों देखेगा? वह तो ये देखेगा कि 8 लाख रुपए में पंच का कौन सा मॉडल मिल सकता है, और यहां पर पंच अपनी बड़ी बहन को धूल चटा देती है, क्योंकि 8,90,000 में उसको mid range AMT model मिल रहा है ऑन रोड दिल्ली। तो दोस्तों इसका मतलब ये हुआ कि 8,90,000 में पंच का AMT मिल जाता है, पर अगर इसी चीज को Nexon में खरीदना हो तो आपको कम से कम जेब से 10 लाख रुपए खर्च करने पड़ेंगे। लेकिन इस कीमत पर भी पंच उससे कई गुना बेहतर वैल्यू फॉर मनी वेरिएंट दे रही है, जिसका नाम है क्रिएटिव AMT। उसमें समान कीमत की Nexon से लगभग 15 फीचर ज्यादा मिल जाते हैं, जैसे touch screen infotainment with Android Auto, Apple CarPlay, parking camera, alloy wheel, automatic climate control, cruise control इत्यादि। पूरी लिस्ट यहां पर स्क्रीन पे मौजूद है। माना कि Nexon XMA में आपको ESP और हिल होल्ड मिलता है और उसका पिकअप भी पंच से काफी बेहतर है, लेकिन इस मुद्दे में हम आपको इसी वीडियो में थोड़ा विस्तार से बात करेंगे। तो दोस्तों आज टाटा मोटर्स खास CarComparos दर्शकों के लिए अपनी आने वाली टाटा पंच पे पंद्रह हजार रुपए तक का डिस्काउंट दे रहा है। इसकी लिंक यहां आपके स्क्रीन पे आए बटन में और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। अगर आप टाटा पंच खरीदना चाहते हो तो इस अवसर का जरूर लाभ उठाइए दोस्तों। तो आइए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं डीजल इंजन्स की। दोस्तों जब से मार्केट में BS6 नियमों को लागू किया गया है तब से टाटा मोटर्स की गाड़ियां दबा के बिक रही है और इसकी वजह कोई इंफोटेनमेंट, फीचर, इलेक्ट्रॉनिक खिलौने नहीं है। इसकी सबसे बड़ी वजह है टाटा का value for money diesel engine. दोस्तों मारुति की तो BS6 ने डीजल की दुकान बंद ही कर दी। हुंडई ने अपना diesel engine BS6 compliant कर लिया, लेकिन उनकी कीमतें हद से ऊपर चली गई। अब Nexon की कीमत ही ले लीजिए। Nexon XE petrol Hyundai Venue के ई पेट्रोल मॉडल से तीस हजार रुपये महंगी है, लेकिन Nexon XE diesel Venue के सबसे सस्ते डीजल मॉडल से भी सवा लाख रुपए कम दाम में मिल रही है। माना के वेन्यू डीजल में सबसे निचला वेरिएंट यानी कि ई वेरिएंट नहीं मिलता, लेकिन वेन्यू का जो सबसे सस्ता डीजल मॉडल है जो है SO, लेकिन उसमें भी ESP traction control और हिल होल्ड जैसे महंगे फीचर मौजूद नहीं है, उससे सवा लाख रुपए सस्ती Nexon में मिल रहे हैं। तो फीचर्स की वजह से वेन्यू डीजल की कीमत महंगी है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है दोस्तों। दोस्तों पावर के मामले में Nexon का डीजल इंजन पंच के पेट्रोल इंजन से कई गुना बेहतर है, लेकिन इसका असली फायदा है 207 न्यूटन मीटर का उसका टॉर्क, जो पेट्रोल इंजन से लगभग ढाई गुना बेहतर है।
इतना ही नहीं, डीजल का पूरा टॉर्क केवल 1550 आरपीएम पे मिलता है। इतने आरपीएम पे पंच का नॉन टर्बो पेट्रोल इंजन मुश्किल से 50 आरपीएम भी नहीं दे पाता। अब एक बात ठंडे दिमाग से सोचिए कि आप अपनी गाड़ी कौन से आरपीएम पे चलाते हैं। अधिकतर चालक अपनी गाड़ी को 1000 से 3000 आरपीएम के बीच में चलाते हैं और वहां पर डीजल Nexon आपको पंच से 5 गुना बेहतर टॉर्क देता है। ये बात हमेशा याद रखिए दोस्तों। इस वजह से शहरी ट्रैफिक में गाड़ी चलाते वक्त पंच मैनुअल में आपको Nexon डीजल से कई गुना ज़्यादा गियर बदलने पड़ेंगे। तो अगर आप गलती से भी मैनुअल गाड़ी पंच लेने की सोच रहे हैं तो उसके बजाय डीजल Nexon कई गुना बेहतर विकल्प है। और तो और उसका एक और बड़ा फायदा है जो आपके लाखों रुपए बचा सकता है, और आइए देखते हैं वो क्या है। अगला मुद्दा लेते हैं दोस्तों, और वो है टर्बो पेट्रोल इंजन। दोस्तों 7 साल पहले टाटा जेस्ट लॉन्च हुई थी चार लाख चौंसठ हजार रुपए एक showroom Delhi. Turbo petrol engine के साथ आज अल्ट्रोज का बेस मॉडल उससे लगभग सवा लाख रुपए महंगा है, और वो भी बिना टर्बो चार्जर के साथ। टर्बो वाली अल्ट्रोज तो 8 लाख के नीचे मिलती ही नहीं एक शोरूम दिल्ली, यानी कि जेस्ट से साढ़े तीन लाख रुपए महंगी। माना कि अल्ट्रोज का टर्बो पेट्रोल XT variant से शुरू होता है, अगर वह बेस मॉडल से शुरू होता तो साढ़े छह लाख को मिल सकता था एक शोरूम दिल्ली, क्योंकि XT आई टर्बो की कीमत XT बिना टर्बो से पैंसठ हजार रुपये महंगी है। दोस्तों फिलहाल तो टाटा पंच में आई टर्बो का पर्याय उपलब्ध नहीं है, लेकिन अगर वह बेस मॉडल में ले आएंगे तो वह 7 लाख रुपए में ऑन रोड मिल सकता है। हम आशा करते हैं कि टाटा मोटर्स उसको AMT के साथ ले आए, क्योंकि टर्बो पेट्रोल में सबसे बड़ी दिक्कत होती है टर्बो लैग की। पेट्रोल इंजन के टर्बो चार्जर डीजल इंजन जितने जल्दी काम शुरू नहीं करते, इस वजह से 2000 आरपीएम के नीचे उनका पिकअप निहायती कमजोर रहता है। शहरी ट्रैफिक में टर्बो पेट्रोल गाड़ियां चलाते वक्त क्लच गियर रगड़ रगड़ के चालक परेशान हो जाता है, इसलिए Punch i turbo manual gearbox के साथ लाने की कोई भी जरूरत हमें नहीं महसूस होती। दोस्तों अगर टाटा मोटर्स पूरी कोशिश करके 8 लाख रुपए की ऑन रोड कीमत में Punch adventure i turbo AMT ला पाता है तो वह मार्केट में धूम मचा देगा, क्योंकि आज सबसे सस्ती AMT वाली स्विफ्ट 8 लाख रुपए को मिल रही है ऑन रोड दिल्ली। और ये सारी मगजमारी करने की इतनी ज़रूरत इसलिए क्योंकि बिना टर्बो वाली पंच का पिकअप आज बहुत कमज़ोर है। उसको 100 की रफ्तार हासिल करने के लिए कम से कम 17 सेकंड लगते हैं, वही अल्ट्रोज आई टर्बो को सिर्फ 12.5 सेकंड्स लगते हैं। इतना ही नहीं, आपको हाईवे पर ओवरटेकिंग करने के लिए जो पिकअप लगता है यानी कि 40 टू 100, वह टाटा पंच अभी भी 13 से 14 सेकंड में कर पाती है, जबकि आई टर्बो 9 से 10 सेकंड में आसानी से कर पाएगी।
और वही है टर्बो पेट्रोल इंजन का असली फ़ायदा, जिसकी टाटा पंच को सख्त ज़रूरत है दोस्तों। लेकिन पंच में टर्बो पेट्रोल आने के बाद भी वो Nexon के एक लाजवाब वेरिएंट जितनी मज़ेदार नहीं बन पाएंगी। और आइए देखते हैं ऐसा कौन सा वेरिएंट है Nexon के पास। दोस्तों, आज 2022 में गाड़ी खरीदते वक्त अगर आप ठंडे दिमाग से इलेक्ट्रिक गाड़ी के बारे में नहीं सोच रहे हो तो वह एक बहुत बड़ी गलती साबित हो सकती है। अगले दो साल में अच्छा खासा चार्जिंग नेटवर्क बन जाएगा, इस बात में कोई दो राय नहीं है दोस्तों। तो हमारी आपसे ये सिफारिश है कि कम से कम एक बार Nexon ईवी या टिगोर ईवी की टेस्ट ड्राइव ज़रूर कीजिए। सिर्फ पैसों का हिसाब लगाना दोस्तों सही नहीं है, क्योंकि Nexon ईवी और पंच ईवी के पिकअप में कितना ज़मीन आसमान का फ़र्क है ये तो अनुभव आपको टेस्ट ड्राइव के बाद ही पता चलेगा। माना कि Nexon की कीमत पंच AMT से सात लाख रुपए ऊपर शुरू होती है, लेकिन एक लाख किलोमीटर के रनिंग के हिसाब लगाया जाए तो पंच में आपको कम से कम नौ लाख रुपए का पेट्रोल डालना पड़ेगा। इसके विपरीत Nexon ईवी में आपको सिर्फ एक लाख रुपए की बिजली लगने वाली है। तो कुल मिलाकर आपको सोलह लाख रुपए तो खर्च होने ही वाले हैं, पंच लो या Nexon ईवी। लेकिन उसके बदले में आठ सेकंड में ज़ीरो टू हंड्रेड करने वाली गाड़ी चाहिए या अठारह सेकंड वाली, ये आपको तय करना है। और अगर आप अपना बजट पंद्रह लाख तक नहीं खींचना चाहते तो टिगोर ईवी भी एक बुरा पर्याय नहीं है। टिगोर ईवी की कीमत पंच AMT से केवल साढ़े चार लाख रुपए ज़्यादा है। दोस्तों, आज टाटा मोटर्स खास CarComparos दर्शकों के लिए अपनी अल्ट्रोज पे चालीस हज़ार रुपये तक का डिस्काउंट दे रहा है। इसकी लिंक यहाँ पे आपके स्क्रीन पे आए बटन में और वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। दोस्तों, अगर आप अल्ट्रोज खरीदना चाहते हो तो इस अवसर का ज़रूर लाभ उठाइए। आइए दोस्तों, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मुद्दा लेते हैं जो कि आज तक बहुत सारे यूट्यूबर्स नहीं ले पाते या फिर कोई भी यूट्यूबर्स नहीं लेता है, और वो मुद्दा है अन्य प्रतिस्पर्धी, मतलब एनी अदर कॉम्पिटिशन्स। दोस्तों, आपने देखा होगा कि दो गाड़ियों की तुलना में बाकी सारे यूट्यूबर्स किसी भी तीसरे प्रतिस्पर्धी का जिक्र ही नहीं करते, जबकि 90% कंपैरिजन वीडियो में दिखाई गई दोनों गाड़ियों के बजाय कोई तीसरी गाड़ी उनसे हर मामले में बेहतर होती है, और सिर्फ तकनीकी रूप से ही नहीं बल्कि बेहतर वैल्यू फॉर मनी भी होती है। इसीलिए हम आज से ये नया सेक्शन शुरू कर रहे हैं जिसमें हम आपको इसी कीमत में मिलने वाली सबसे बेहतरीन वैल्यू फॉर मनी गाड़ियां दिखाएंगे। तो दोस्तों, पहला पर्याय है Hyundai की ऑरा एस AMT, जिसकी कीमत है आठ लाख तीस हज़ार रुपये ऑन रोड दिल्ली। उसमें आपको बेमिसाल बिल्ड क्वालिटी के इंटीरियर्स मिल जाएंगे और Hyundai का लाजवाब टिकाऊपन और कमाल की आफ्टर सर्विस भी मिलती है। उसका AMT भी टाटा पंच से ज़्यादा स्मूथ और तेज़ है, और तो और उसमें पंच से भी बड़ा यानी कि 400 लीटर का बूट मिलता है और ऊपर से उसके अच्छे खासे डिस्काउंट ऑफर भी चल रहे हैं।
दूसरे पर्याय की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, और वो है Swift V X I A M T, जिसकी कीमत बिल्कुल पंच एडवेंचर ए एम टी जितनी है, यानी कि 8 लाख रुपए को ऑन रोड दिल्ली। लेकिन उसमें आपको E S P traction control और हिल होल्ड जैसे अनिवार्य फीचर्स मिलते हैं जो पंच में मौजूद नहीं है। उसमें सिर्फ एक दिक्कत है जो है उसका छोटा दो सौ अड़सठ लीटर का बूट, लेकिन उस पे भी मारुति के पास एक बेहतरीन इलाज है दोस्तों, जो है Dzire V X I A M T, जिसमें पंच से भी बड़ा यानी कि 400 लीटर का बूट मिलता है और उसकी कीमत है साढ़े आठ लाख रुपए ऑन रोड दिल्ली। तो आइए दोस्तों बात करते हैं कुछ बजट फ्रेंडली ऑप्शंस की, यानी कि कम से कम पैसों में बेहतर पिकअप, बेहतर माइलेज और बेहतर फीचर दे पंच से भी ज़्यादा। तो वो है 1200 सीसी इंजन वाली वैगनार V X I A M T. उसकी कीमत है केवल छः लाख अस्सी हज़ार रुपये ऑन रोड दिल्ली। लेकिन कुछ मामलों में दोस्तों ये गाड़ी पंच को भी पंच दे देती है। पहला पंच है उसका 4 सिलेंडर इंजन जो मक्खन जैसा स्मूथ है और उसका पिकअप टाटा पंच को आसानी से धूल चटा देता है दोस्तों। लेकिन सिर्फ इंजन ही नहीं बल्कि उसका ए एम टी भी टाटा पंच से ज़्यादा स्मूथ है, मतलब गियर बदलते वक्त पंच जितने तीव्र झटके उसमें महसूस नहीं होते। और तीसरा पंच है वैगनार की बूट स्पेस, जो अल्ट्रोज से केवल 5 लीटर कम है और पंच से सिर्फ 25 लीटर कम। और दोस्तों अगर आपका बजट 10 लाख के ऊपर आप खींच सकते हो तो आपको 7 सीटों वाली उपयुक्त एर्टिगा वी एक्स आई ऑटोमेटिक मिल रही है, जिसमें टॉर्क कन्वर्टर गियरबॉक्स मौजूद है और काफ़ी अच्छे से हिल होल्ड भी कर लेती है और उसके अंदर एक सौ पिचासी एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस भी है जो पंच से केवल 2 एम एम कम है। अगर 10 लाख के ऊपर बजट है तो पिद्दू सी 4 मीटर की फर्जी एसयूवी खरीदने में दोस्तों कोई भी समझदारी नहीं है और ये हमारा एक पर्सनल ओपिनियन है। तो दोस्तों हमारा नया वीडियो आते ही तुरंत आपके मोबाइल पर उसका नोटिफिकेशन पाने के लिए वीडियो के नीचे स्थित सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद इस बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन का पर्याय चुन लीजिए। दोस्तों हमारा वीडियो आखिर तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा और धन्यवाद भी। हमारे सबसे तरोताज़ा वीडियो की एक झलक यहाँ पर आपके सामने पेश है जिसका आप अवश्य लाभ उठा सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर कुछ ऐसी वीडियो की झलक भी पेश है जो इस वीडियो के सारे दर्शकों ने काफ़ी पसंद की है। तो दोस्तों आपका ये दोस्त आपसे विदा लेता है, अगली बार जल्दी मुलाकात होगी कुछ अन्य वीडियो के साथ और कंपेरिजन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।